जय महाकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आऊँ। मेरा आज का जो वीडियो है इंडियन एयरफोर्स। जी इंडियन एयरफोर्स में आप लोग की जो एक वैकेंसी निकली हुई है अप्रेंटिसशिप के लिए 2022, जिसके लिए आप लोग के ऑनलाइन अप्लाई होने वाले हैं। पूरी जानकारी मैं आप लोग को अपने इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो आप लोग लास्ट तक देखेंगे। टोटल पोस्ट आप लोग की यहाँ पे 80 रहने वाली है। तो ये इंडियन एयरफोर्स की वेबसाइट है और ये आप लोग का जो है यहाँ पे अप्रेंटिसशिप पोर्टल है, यहाँ से आप लोग का जो है ऑनलाइन अप्लाई करना है, ठीक है। तो पूरी जानकारी पहले आप लोग रिक्रूटमेंट की ले लीजिए, फिर यदि आप लोग एलिजिबल हैं तो आप लोग ऑनलाइन अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। यदि आप लोग एलिजिबल हैं मुझे बताइए, मैं आप लोग को ऑनलाइन अप्लाई का वीडियो भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो आप लोग देख सकते हैं इंडियन एयरफोर्स की आप लोग की वेबसाइट है, इन्वाइट किया गया है मेन एंड वुमेन जो कि अपॉर्चुनिटी दी गई है आप लोग को अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए। तो यहाँ पे टेक्निकल ट्रेड्स वगैरह हैं, यदि आप लोग एलिजिबल हैं तो यहाँ पे अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप लोग का रिटन एग्जाम होगा और प्रैक्टिकल फिजिकल आप लोग का होने वाला है, ठीक है। इसके बेस पे आप लोग का सिलेक्शन होगा। तो air force apprentice training written test आप लोग का होने वाला कोर्स आप लोग का जो है 1 अप्रैल 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। और यहाँ पे आप लोग को बताया गया है कि फेयर एंड ट्रांसपेरेंट यहाँ पे जो है आप लोग की रिक्रूटमेंट होगी, यानी कि जो भी अप्रेंटिसशिप के लिए सिलेक्शन होगा किसी प्रकार के आप लोग जालसाजी में ना फंसे। मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह जो है आप लोग के एरियाज़ में बैन है। इसके अलावा कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं, आप लोग इसे रीड कीजिए। कौन कौन इसके लिए एलिजिबल है, कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है अप्रेंटिसशिप के लिए। तो एप्लीकेशन जो है आप लोग के ऑनलाइन यहाँ पे अप्लाई किए जा रहे हैं, जो कि apprenticeship India dot G O V dot in से आप लोग के अप्लाई होंगे। मैंने आप लोग को दिखाया है अभी ऑनलाइन अप्लाई कहाँ से होंगे। और यहाँ पे आप लोग जो है वन एंट्री ओनली, ठीक है, एग्जामिनेशन वैलिड है केवल one entry only. Online registration आप लोग का जो 28 जनवरी 2022 से 19 फरवरी 2022 तक होने वाले। जी 19 फरवरी 2022 इसकी लास्ट डेट है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन के लिए आप लोग यहाँ पे देखेंगे, आप लोग अपलोड करना पड़ेगा आप लोग को टेंथ की मार्कशीट, जी हाँ टेंथ की पासिंग मार्कशीट सर्टिफिकेट जो भी अवेलेबल है। इसके अलावा टेंथ की आप लोग की मार्कशीट यहाँ पे अपलोड करनी है और आईटीआई का सर्टिफिकेट आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है। तो यहाँ पे आप लोग टेंथ, ट्वेल्थ और आईटीआई आप लोग के पास होनी चाहिए। इसके अलावा पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो आप लोग अपलोड करेंगे जो कि 50 के बी मैक्सिमम साइज़ आप लोग को बताया गया है। लाइट बैकग्राउंड और विदाउट कैप होना चाहिए। सिग्नेचर वगैरह, ठीक है, आप लोग यहाँ पे अपलोड करेंगे। इसके अलावा आप लोग को बताया गया है कि रिस्पेक्टिव ट्रेड, जो ट्रेड आप लोग जिस ट्रेड से आप लोगों ने आईटीआई कर रखी है उस ट्रेड के लिए आप लोग यहाँ पे अप्लाई करेंगे। और यहाँ पे ईमेल और मोबाइल नंबर वगैरह आप लोग को देना है, आधार नंबर, आधार कार्ड का नंबर वगैरह, ठीक है, आईडी प्रूफ वगैरह जो भी है आप लोग को यहाँ पे देनी पड़ेगी। इसके अलावा आप लोग को बताया गया है जस्ट सिलेक्शन फॉर एंगेजमेंट, जी हाँ आप लोग का जो सिलेक्शन है वो अप्रेंटिसशिप बेस्ड है। आप लोग का मेरिट जो कि आप लोग के टेंथ ट्वेल्थ आईटीआई के मार्क्स और जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है इसके मार्क्स के बेस पे आप लोग का यहाँ पे मेरिट लगने वाली है। और वेबसाइट who at complete under, जिन्होंने पहले यहाँ पे अप्रेंटिसशिप कर रखी है वो यहाँ पे एलिजिबल नहीं है, कोई डी ए टी ए नहीं दिया जाएगा। और यहाँ पे reservation OBC S C S T OBC को जैसे है आप लोग यहाँ पे मिलेगा, एप्लीकेबल है। नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन में यहाँ पे आप लोग को क्लियर किया है ऑनलाइन अप्लाई, जी ऑनलाइन अप्लाई आप लोग के जो है होने वाले हैं कोर्स एक अप्रैल 2022 अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग के लिए, यानी कि एक अप्रैल 2022 से आप लोग का कोर्स यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा एयरफोर्स स्टेशन ओझार नासिक में। और एक मार्च से तीन मार्च के बीच में जो आप लोग का यहाँ पे प्रोसेस चलने वाला है, ठीक है, नासिक का ही प्रोसेस है। और यहाँ पे कोर्स आप लोग का एक अप्रैल से यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। इसमें आप लोग की एज की जानकारी दी गई है, जनरल से हैं तो अट्ठारह चौदह से इक्कीस साल, ओबीसी से हैं तो चौदह से चौबीस साल, एससी एसटी से हैं तो चौदह से छब्बीस साल तक आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। एज आप लोग की एक अप्रैल 2022 को यहाँ पे काउंट की जाएगी। और यदि आप लोग son daughter of air force civilian defence employee हैं तो आप लोग को टू ईयर का रिलैक्सेशन मिलने वाला है। मिनिमम हाइट आप लोग की मिनिमम एक सौ सैंतीस होनी ही चाहिए। वेट मिनिमम आप लोग को पच्चीस पॉइंट पाँच चार के जी होना ही चाहिए, ठीक है। यदि आप लोग सिविलियन या डिफेंस एम्प्लॉई हैं एयरफोर्स के, ठीक है, सन पुत्र डॉटर वगैरह हैं तो टू ईयर का टू ईयर का बेनिफिट आप लोग को और मिलने वाला है। एजुकेशन यहाँ पे टेंथ और ट्वेल्थ आप लोग की होनी चाहिए। ट्वेल्थ में आप लोग के फिफ्टी परसेंट मार्क्स एग्रीगेट होने ही चाहिए और आईटीआई आप लोग के सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स एग्रीगेट होनी चाहिए। तो टेंथ पास होने चाहिए, ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट और आईटीआई में सिक्सटी फाइव परसेंट होने चाहिए। स्टिपेंड आप लोग को मिलने वाला है सात हज़ार सात सौ रुपये आप लोग को यहाँ पे मिलने वाले हैं पर मंथ। और जो भी आप लोग का ये रूल्स वगैरह, ठीक है, अनुसार उसके अनुसार आप लोग को मिलेगा यहाँ पे सात हज़ार सात सौ रुपये। वैकेंसी की जानकारी दी जाए तो आप लोग देख सकते हैं, आईटीआई आप लोगों ने मैकेनिक्स से कर रखी है, sheet metal, welder, gas electrical, mechanical, radio radio radar aircraft या फिर कारपेंटर, इलेक्ट्रीशियन एयरक्राफ्ट या फिर पेंटर, जनरल या फिर फीटर से आप लोगों ने आईटीआई कर रखी है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हैं। और टेंथ ट्वेल्थ के बारे में मैंने आप लोग को बता दिया। टोटल वैकेंसी की जानकारी आप लोग को दी गई है। टोटल अस्सी वैकेंसी आप लोग की निकल के आ रही है। इंपॉर्टेंट डेट आप लोग को बता दिया गया है। लास्ट डेट आप लोग की उन्नीस फरवरी 2022 रहने वाले। रिटर्न एंड प्रैक्टिकल एग्जाम आप लोग का जो है एक से तीन मार्च के बीच में होना चाहिए। और जो लिस्ट आप लोग की निकलेगी फाइनल लिस्ट आप लोग की सत्रह मार्च को, और आप लोग का कोर्स एक अप्रैल 2022 से स्टार्ट हो जाएगा। मेडिकल के बारे में बताया गया है, मेडिकल आप लोग को यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा यदि आप लोग का लिस्ट में नाम आता है ज्वाइनिंग इन ट्रेनिंग के टाइम, ठीक है, तो मेडिकल वगैरह आप लोग को देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से आप लोग को पूरी जानकारी दे दी है मैंने जो आप लोग की इंडियन एयरफोर्स के अंतर्गत अप्रेंटिसशिप की अस्सी वैकेंसी निकली हुई। यदि आप लोगों ने पहले अप्रेंटिसशिप किया हो तो आप लोग यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते। यदि आप लोगों ने अभी तक अप्रेंटिसशिप नहीं किया तो आप लोग अप्लाई कीजिए, बहुत ही अच्छा मौका है इंडियन एयरफोर्स के अंतर्गत अप्रेंटिसशिप करने के लिए। लेकिन टेंथ पास होने चाहिए, ट्वेल्थ में फिफ्टी परसेंट और आईटीआई में सिक्सटी परसेंट मार्क्स आप लोग के होने चाहिए रिलेटिव ट्रेड में, जिस ट्रेड के लिए आप लोग अप्लाई कर रहे हैं। इसके अलावा भी आप लोगों को कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछिए, मैं आप लोगों को पूरी जानकारी दूंगा। बट अभी मैं आप लोगों से विदाई लेना चाहूँगा। जान से पहले कहूँगा, यदि चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, बेल आइकन वाले बटन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप लोग को। Thank you, see you next time.